इस video में आप देख सकते हो कि मेरे पास इस टाइप की ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर चिप है और आज की video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस रिसीवर के साथ में किस तरीके से हम इस टाइप का यूएसबी कनेक्टर लगा के गाने वगैरह प्ले कर सकते हैं। तो सब कुछ मैं आज की video के अंदर आपको फुल डिटेल से बताऊंगा, इसके अंदर कैसे आपको कनेक्शन करने हैं और साथ में मैं इसका डायग्राम भी बताऊंगा। तो video को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप से इस टाइप की ये ऑडियो रिसीवर चिप ले लेनी है, जो कि आपको बड़े आराम से 35 से 40 रुपए के अंदर मिल जाएगी। ये एक ब्लूटूथ किट होती है, लेकिन हमें इसके साथ में यूएसबी कनेक्ट करना है और यूएसबी से गाने चलाने हैं। तो इसके लिए देखिए क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको ये ले लेनी है, किट लेनी है और उसके बाद ये कनेक्टर लेना है। ये कनेक्टर भी आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 5 से 10 रुपये के अंदर मिल जाएगा, नहीं तो आप किसी भी जो ब्लूटूथ वाले बोर्ड होते हैं उसके अंदर से भी इस कनेक्टर को निकाल सकते हो। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें इसके अंदर ही देखना है। देखिए ये जो कनेक्टर होता है इसके ऊपर देखिए ऊपर साइड में प्लास्टिक है और नीचे साइड खाली जगह है। तो हमें कनेक्टर को कुछ इस तरीके से पकड़ना है। अब कनेक्टर को इस तरीके से जब हम पकड़ेंगे तो इसके पीछे की तरफ हम देखेंगे तो टोटल हमारी चार पिने हैं। यहाँ पे देखिए ये जो पहले नंबर की पिन है, ये जो पहले नंबर की पिन है ये बैटरी माइनस की है यानी बी माइनस, और उस दूसरे नंबर की पिन है ये हमारी डी पी यानी डाटा प्लस, और नंबर की पिन है ये है हमारी डी एम यानी डाटा माइनस, और जो चौथे नंबर की पिन है ये हमारी है बैटरी प्लस यानी बी प्लस। तो इस तरीके से ये चीज़ आपको देख लेनी है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ये जो हमारे पास ऑडियो रिसीवर चिप है, आपको कुछ इस टाइप की चिप लेनी है जिसके बीच में ऐसे पॉइंट आपको देखने को मिले। तो इसके अंदर देखिए यहाँ पे दो पॉइंट है, तो यहाँ पे डी एम लिखा हुआ है यानी डाटा माइनस, और डी पी लिखा हुआ है यानी डाटा प्लस। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे पहले चार वायर को जोड़ना है। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि ये जो पहले नंबर की पिन और चौथे नंबर की पिन, ये पहले नंबर की बैटरी माइनस की है और चौथे नंबर की पिन बैटरी प्लस की है। तो दो वायर इसके अंदर जोड़ेंगे और दो वायर हम यहाँ पे जोड़ेंगे डीपी और डीएम के लिए। तो यहाँ पे मैं टोटल चार वायर इस तरीके से पतली वायर है मेरे पास, इसको मैं जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने चारों पिन पे वायर को जोड़ लिया है। आप देख सकते हो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था, जो पहले नंबर की पिन है वो बैटरी माइनस की है, इसलिए मैंने ब्लैक वायर को जोड़ा है। और जो दूसरे नंबर की पिन है ये हमारी डीपी है डाटा प्लस के लिए, और ये जो तीसरे नंबर की पिन है ये डीएम है यानी डाटा माइनस, और चौथे नंबर की पिन है बैटरी प्लस। तो इस तरीके से मैंने चार वायर को जोड़ा है। अब इसका कनेक्शन हमें इस ऑडियो रिसीवर के अंदर करना है, तो इसके अंदर आपको समझना जरूरी है। तो इसके अंदर देखिए सबसे पहले हम बैटरी वाली वायर को जोड़ेंगे। तो बैटरी वाली वायर कहाँ पे जुड़ेगी, यहाँ पे देखिए ये जो इस कार्ड के अंदर देखिए यहाँ पे डी सी फाइव वोल्ट लिखा हुआ है। तो ये जो ऊपर वाला पॉइंट है ये हमारा प्लस का है, और जहाँ पे जी एन डी लिखा है ये माइनस का है। तो हम क्या करेंगे, ब्लैक और रेड वाली वायर को यहाँ पे जोड़ लेते हैं एक बार।
फ्रेंड कुछ इस तरीके से मैंने बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर को जोड़ दिया है। आप देख सकते हो डीसी फाइव वोल्ट पे मैंने प्लस वाली वायर को जोड़ा है और जीएनडी पे मैंने ब्लैक वाली वायर को जोड़ा है। तो इस तरीके से इस वायर को मैंने जोड़ दिया। अब उसके बाद हमारे पास ये दो वायर बचती हैं जो कि हमारी एक है डीपी की और एक है डीएम की। तो इसके अंदर जो दो नंबर की पिन है, ये जो ब्लू वाली वायर है ये हमारी डीपी की और ये तीसरे नंबर की पिन है ये हमारी डीएम यानी डाटा माइनस की। तो यहाँ पे हम इसको भी फटाफट जोड़ देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने डी एम और डी पी की वायर को जोड़ दिया है। आप देख सकते हो ये जो ब्लू वाली वायर है इसको मैंने डी पी पे जोड़ा है और जो येलो वाली वायर है इसको डी एम पे जोड़ा है। तो यहाँ तक हमारे कनेक्शन हो गए। अब इसके साथ में हमें स्पीकर को चलाने के लिए हमें पाम चौरासी जीरो तीन ऑडियो मॉड्यूल की जरूरत पड़ेगी। तो ये मेरे पास एक ऑडियो मॉड्यूल है, इसके बिना यहाँ पे हम स्पीकर को नहीं चला सकते, तो इसको हमें जोड़ना जरूरी है। अब इसके कनेक्शन कैसे करने हैं, सबसे पहले इसको देख लो आप। कुछ इस तरीके की ये चिप होती है, इसके अंदर क्या है देखिए यहाँ पे आउट लिखा हुआ है। तो आउट के अंदर क्या है कि एक स्पीकर को हम यहाँ पे जोड़ेंगे, एक स्पीकर को यहाँ पे जोड़ेंगे। इसके साथ में हम दो स्पीकर जोड़ सकते हैं। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा एल टी आर लिखा हुआ है, तो यहाँ पे कनेक्शन कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और यहाँ पे देखिए फाइव वी लिखा हुआ है, यानी इसको भी हमें फाइव वोल्टेज की सप्लाई देनी है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो हमारा रिसीवर है इसके साथ में देखिए आपको तीन पॉइंट मिलेंगे, तो इसके साथ में आपको इसके कनेक्शन करने हैं। इसके अंदर भी क्या होता है कि ये जो टी जो दे रखा है, ये जो टी वाला पॉइंट होता है ये हमारा जीएनडी होता है, और ये ये जो एल है और आर है, तो एल और आर का मतलब क्या होता है, लेफ्ट राइट होता है। तो यहाँ पे आप किसी भी वायर को आगे पीछे करके जोड़ सकते हो, लेकिन बीच वाले को आपको टी के साथ में जोड़ना है। तो कुछ इस तरीके से हमें इसके कनेक्शन जोड़ने हैं एक पतली वायर की मदद से। तो मैं यहाँ पे भी इसके वायर के कनेक्शन कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को जोड़ लिया है। आप देख सकते हो कि ये जो ब्लैक वाली वायर है, टी वाला पॉइंट है, इसको मैंने जीएनडी के साथ में जोड़ा है। उसके बाद ये जो येलो वाली वायर है, यहाँ पे एल आउट लिखा हुआ है, तो ये देखिए इसके एल के साथ में जोड़ दिया है। और यहाँ पे देखिए आर आउट लिखा हुआ है, तो इसको आर के साथ में जोड़ दिया है। तो यहाँ तक के हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो गए। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो आउट लिखा हुआ है ना, इस पे हमें स्पीकर जोड़ने हैं। तो यहाँ पे मैं इस टाइप के दो स्पीकर यूज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे हम दो स्पीकर को जोड़ेंगे, आपकी मर्जी एक भी जोड़ सकते हो। तो फटाफट यहाँ पे मैं दो स्पीकर को जोड़ लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने दोनों स्पीकर को जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे फाइव वी लिखा हुआ है, तो इस मॉड्यूल को हमें सप्लाई देनी है फाइव वोल्टेज की। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से दो वायर को जोड़ेंगे और इसको ये जो हमारा प्लस माइनस वाला वायर जहाँ पे जुड़ा हुआ है यूएसबी पे, यहाँ पे इसके साथ में वायर को जोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैं फटाफट एक वायर को जोड़ लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ से मैंने दो वायर को जोड़ के ये यूएसबी कनेक्टर के प्लस माइनस पे जोड़ दिया है। आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने इसकी सप्लाई वाली वायर को भी जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारे सारे कनेक्शन हो चुके हैं। अब इसे हमें बैटरी की सप्लाई देनी है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम इस मॉड्यूल के साथ में, स्पीकर के साथ में इस टाइप की 3.7 वोल्टेज की बैटरी यूज नहीं कर सकते। तो इस मॉड्यूल को अच्छे तरीके से चलाने के लिए या तो आपके पास इस टाइप की फोर वोल्टेज की बैटरी हो, जैसे कि ये मेरे पास फोर वोल्टेज की बैटरी है, या फिर आप फाइव वोल्टेज की इसकी सप्लाई दे सकते हो। अगर इससे कम की वो सप्लाई दोगे तो यहाँ पे आपको साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे मेरे पास फाइव वोल्टेज की सप्लाई तो नहीं है, तो मैं ये फोर वोल्टेज वाली बैटरी को जोड़ूंगा। तो इस बैटरी वाली वायर के अंदर देखिए हमें क्या करना है, ये जहाँ पे हमने प्लस माइनस वाली वायर जोड़ी है तो वहीं पे हमें इसको भी जोड़ देना है। और इस बैटरी के अंदर पहले से एक स्विच लगा हुआ है तो यहीं से हम इसको ऑन ऑफ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं फटाफट बैटरी वाली वायर को भी जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बैटरी वाली वायर को भी जोड़ लिया है। तो यहाँ पे जो हमारे कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गए हैं। तो चलिए अब इसको हम टेस्ट करते हैं कि यूएसबी लगाने पे भाई गाने वगैरह चलेंगे कि नहीं चलेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये देखिए मेरा ये यूएसबी कनेक्टर, इसके अंदर चिप लगी हुई है एट जी बी की। तो इसके अंदर एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग वगैरह डाल रखे हैं फ्रेंड, ताकि मेरे चैनल पे कोई इफेक्ट ना पड़े। तो यहाँ पे मैं बस आपको गाना सिंपली प्ले करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए मैं बटन को एक बार ऑन कर लेता हूँ। इस तरीके से मैंने इसको ऑन कर लिया। तो यहाँ पे देखिए ये ऑन हो चुका है। अब हम इसके अंदर इस तरीके से लगा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे इसको मैंने लगाया तो यहाँ पे अब ये इसको रीड कर रहा है और यहाँ पे कुछ देर में गाना हमारा प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि गाना हमारा प्ले हो चुका है और बिल्कुल बढ़िया तरीके से फुल साउंड के साथ में।
तो
तो यहाँ पे अब मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने बटन से बंद कर दिया है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड कि हमने ये कार्ड रीडर की मदद से यहाँ पे गाने को प्ले कर लिया है। तो इस video के अंदर मैंने आपको सब कुछ फुल डिटेल से कनेक्शन वगैरह बता दिया है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पे नए हो गई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।